हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टार सिलेक्शन में स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज के जो क्वेश्चन है वो लगभग ग्रुप डी के सभी क्वेश्चन हमने लगभग एडजस्ट कर लिए हैं। जो सेट नंबर ए मॉर्निंग के क्वेश्चन हमने यहाँ पर रखे हैं, आपको इसमें से सही आंसर बताना है और सभी जीके के क्वेश्चन हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंचते रहे। और हम आपको पर डे एक वीडियो प्रोवाइड करेंगे जिसमें 20 या 25 क्वेश्चन की सीरीज़ होगी। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी के साथ ले चलते हैं आपको पहला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन है, आप देख पा रहे हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा भारत का पहला क्षेत्र था जो स्वतंत्रता के बाद सम्मिलित हुआ। मतलब भारत का वह कौन, कौन सा क्षेत्र था जो स्वतंत्रता के बाद पहली बार सम्मिलित किया गया, आपको इसमें से बताना है। पुदुचेरी, गोवा, सिक्किम या दादर नगर हवेली। यहाँ पे क्या होगा? दादर नागर हवेली। क्या होगा? दादर नागर हवेली। तो इसमें से बताना है आपका कौन सा आंसर इसमें सही है। तो I hope आप लोग इसमें बता लेंगे कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर क्या है? दादर नागर हवेली को जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उसके बाद सबसे पहले इसको सम्मिलित कर लिया गया। तो D is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि वृक्कों और इसके कार्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। इसमें कथन बताना है। वृक्कों इसके कार्य, जो वृक्क होते हैं उसके कार्य से संबंधित निम्नलिखित में से सत्य बताना है। इसमें से कौन सा सही है? ऑप्शन ए है सरीसृप में पक्षियों की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक नेफ्रॉन्स, नेफ्रॉन्स होते हैं। बी है उनकी मूल्य कार्यात्मक इकाई को नेफ्रॉन्स को कहा जाता है। सी है वे पानी के संतुलन को बनाए रखते हैं और, और चयापचय अपशिष्ट को निष्कासित करते रहते हैं। प्रत्येक नेफ्रॉन्स के दो भाग होते हैं, गुज, वृक्क, नलिका। इसमें से आंसर क्या है? उसकी कार्यात्मक इकाई को नेफ्रॉन्स, ये गलत है, उसकी कार्यात्मक इकाई को नेफ्रॉन्स नहीं कहा जाता है। वे पानी को संतुलन, पानी को वो संतुलन नहीं बनाते। नेफ्रॉन्स से दो भाग होते हैं, ये भी इसमें गलत है। इसका आंसर क्या हुआ? A is the right answer. सरीसृप में पक्षियों की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक नेफ्रॉन्स पाए जाते हैं। सरीसृप जो होते हैं उसमें पक्षियों की तुलना में अधिक नेफ्रॉन्स पाए जाते हैं। तो क्या हुआ? A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है जो कीसॉट नामक उपन्यास, जो कीसॉट नामक उपन्यास है वो किसने लिखा? इसमें से आपको बताना है जो कीसॉट नामक उपन्यास है वो आखिर किसने लिखा है। वी एस नायपाल ने, या सलमान रुश्दी ने, या अमित चौधरी ने, या सुकुमार सेन ने। हमने अब अगले क्वेश्चन ले, अगला जो वीडियो लेकर आएंगे हम इनकी सभी लोगों की कुछ पुस्तकें लेके आएंगे। हम यहाँ पे आपको बुक प्रोवाइड करेंगे, यहाँ पे बुक देंगे कि आपको इसमें से बुक बतानी है कौन किसकी बुक है। तो इसके साथ आपका सबसे पहले तो इसका आंसर दीजिए कि जो कीसाट नामक उपन्यास है आखिर किसने लिखा।
तो I hope इसमें आप लोग कुछ लोग गलत भी बताएंगे, इसमें बताएंगे सुकुमार सेन या वी एस नायपाल भी बताएंगे, लेकिन इसका आंसर आखिर क्या है? इसका आंसर है Salman Rushdie. B is the right answer. जो कीचड़ नामक उपन्यास है वो किसने लिखा है? सलमान रुश्दी ने लिखा है। तो B is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि जो पूंजी बाजार के संबंध में, जो पूंजी बाजार होती है उसके संबंध में एफपीओ, मतलब एफपीओ का फुल फॉर्म बताना है। पूंजी बाजार के संबंध में एफपीओ का फुल फॉर्म बताना है। फॉलो एंड पब्लिक ऑफर या फर्स्ट पोर्टफोलियो ऑपरेशन या फ्री पब्लिक ऑफर या फर्स्ट पब्लिक ऑफर, इसमें से आपको आंसर बताना है। तो I hope इसमें आप लोग कुछ कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसका आंसर क्या है हम बता देते हैं, फॉलो एंड पब्लिक ऑफर। इस, इसका आंसर क्या है? फॉलो एंड पब्लिक ऑफर, इसका आंसर सही है। तो इसका answer A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि तीन प्रमुख काल, जो तीन प्रमुख काल हुए हैं, मौर्य काल, गुप्त काल, मुगल काल, ये तीन काल हुए हैं समय पर उस समय। तो मौर्य काल, गुप्त काल और मुगल काल के शिलालेख से युक्त एक स्तंभ, स्तंभ कहाँ है? इनसे एक युक्त सम, मतलब स्तंभ है, तीनों से मिलकर एक स्तंभ बनाया गया, वो कहाँ पर आखिर है? आपको इसमें से बताना है। टोपरा में है या इलाहाबाद प्रयागराज में है या रुमई, रुमनदेई में है या लौरिया नंदनगढ़ में है? आपको इसमें से बताना है कहाँ पर ये तीनों कालों का एक स्तंभ है। तो इसमें आंसर क्या है? B is the right answer. Allahabad में जो ये तीनों स्तंभ है, इसका तीनों से मिलकर एक स्तंभ बनाए, बनाया गया है। तो Allahabad B is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि जो अंतर्वसा के संबंध में, अंतर्वसा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? क्या सही नहीं है बताना है। अंतर्वसा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? ए नंबर, उनकी निदानी आयु प्राकृतिक वसा की तुलना में कम होती है। दूसरा है, इनका सेवन एलडीएल कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है और एचडीएल कोलेस्ट्रॉल कम करता है। सी नंबर, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने 2023 तक उनके उन्मूलन का आह्वान किया है। वे हाइड्रोजन की प्रक्रिया से उत्पन्न होते हैं। इसमें आपको बताना है इसका आंसर आखिर क्या है। इसका आंसर आपको देखना है। इसका आंसर आपको सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देना है। यही हम क्वेश्चन छोड़ देते हैं यहीं पर। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला क्वेश्चन ले चलते हैं अपनी आपने, यदि आपको इसका आंसर ना आए तो हमें कमेंट करिए, हम उसका आंसर, इसका आंसर जरूर देंगे। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है 2019 में आयोजित जो आईफा हुए थे वो आईफा अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी रही? जो आईफा अवार्ड हुए थे उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म आखिर कौन सी रही है 2019 के आईफा अवार्ड में? पद्मावत या संजू या राजी या धड़क? आपको इसमें से बताना है आखिर आईफा अवार्ड 2019 में सबसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी रही है। तो 2019 में कौन सी रही है? राजी। राजी जो है फिल्म वो 2019 के आईफा अवार्ड में सबसे सर्वश्रेष्ठ रही है। तो क्या आंसर इसका? C is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि एक तारे एक तारे के जीवन चक्र में निहारिका चरण निम्नलिखित में से किसको प्रदर्शित करता है? जो निहारिका होता है वो किसको प्रदर्शित करता है, वो भी तारे के संपर्क में। धूल और हाइड्रोजन का एक बादल, इस धूल और हाइड्रोजन का एक बादल, इस तारे का बाहरी आवरण, वे चरण जिसमें बाहरी परतें विस्तारित होती हैं और ठंडी होती हैं और गर्म उज्जवल होती हैं, इसके जीवन का अंतिम चरण। एक तारा जो होता है वो निहारिका का चरण क्या होता है, इसमें से आप आंसर बताइए, इसका आंसर क्या हो सकता है। तो I hope आप लोग इसमें आंसर सही से दे लेंगे। इसका आंसर क्या है? सी, वे चरण में, वे चरण जिसमें बाहरी परतें विस्तारित होती हैं और ठंडी होती हैं और कम उज्जवल होती हैं। C is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के राज और प्रशासन के संबंध में मुक्ति शब्द का संबंध, मुक्ति जो होती है, मुक्ति शब्द वो किससे संबंधित है? दिल्ली सल्तनत के राज में प्रशासन के संबंध में मुक्ति शब्द का क्या संबंध है, आपको इसमें बताना है। इसका पहला, पहला ऑप्शन है जिला स्तर का न्यायिक अधिकारी, ग्राम पंचायत का मुखिया, भूमि अभियंत्रण से एकता भी किया का धारक या ग्राम समुदाय का मुखिया। आपको इसमें से सही आंसर बताना है। इसमें आंसर आखिर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर क्या है? जो भूमि अभिहंस मतलब जो भूमि को अधिग्रहण कर लेता था, जिसे एकता भी कहा जाता था, उसका धारक वो दिल्ली सल्तनत के राज्य का प्रशासन के संबंध में मुक्ति शब्द का अर्थ कहा जाता था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसका आंसर क्या है? C is the right answer. इसका आंसर क्या है? C is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा पारंपरिक नृत्य है, एक सामरिक कला का स्वरूप है? वह कौन सा नृत्य है जो पारंपरिक मतलब जो हर साल मनाया जाता है एक कला के रूप में, वह कौन सा नृत्य सॉरी नहीं है। इसमें पूछा क्या है, पहले ये देखिए नहीं है। इसमें से तीन हैं लेकिन एक नहीं है, छऊ, काली, लाजिम, भवई। इसमें से चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से बताइए कौन सा इसमें नहीं है। तो कौन सा नहीं है? भवई। जो भवई है वो एक कला मतलब कला नृत्य नहीं है। तो A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के अनुसार किस अनुच्छेद में लिखा है कि राष्ट्रपति अपना अध्यादेश जारी करेगा? इसका क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ? आज जो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं वो किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी करते हैं, आपको बताना। अनुच्छेद 101, अनुच्छेद 168, अनुच्छेद 123 या अनुच्छेद 185। आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें से एक ऑप्शन सही है, इसमें से चारों ऑप्शन के आपको सटीक पता होने चाहिए कि आखिर 101 में क्या, 168 में क्या, 123 में क्या, 185 में क्या है अनुच्छेद में। यदि आपको पता है तो कृपया करके हमें कमेंट करें और इसका हम आंसर बता देते हैं आखिर जो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं वो किस आर्टिकल के तहत जारी करते हैं। तो आर्टिकल 123 के तहत जो राष्ट्रपति हैं वो अध्यादेश जारी करते हैं। तो C is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर।
अगला क्वेश्चन है, जो प्रसिद्ध जो प्रसिद्ध चिकित्सक जीवन की नियुक्ति किसके दरबार में की गई थी? जो चिकित्सक थे वो किसके दरबार में नियुक्ति की की गई थी? कृष्णदेव राय या बिंबिसार या अशोक या समुद्रगुप्त? आपको इसमें से सही आंसर बताना है। प्रसिद्ध चिकित्सक जीवन की नियुक्ति किसके दरबार में की गई थी? तो आपका इसका आंसर क्या है? Krishnadeva Raya. A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस गतिविधि को गोल्ड का गोल्ड कॉलर के पेशे के रूप में जाना जाता है? जो गोल्ड कॉलर होता है वो किसके रूप में जाना जाता है? आपको बताना है। प्राथमिक, माध्यमिक और चतुर्थ या द्वितीय, इसमें से बताना है। इसमें आंसर क्या हो सकता है? इसका आंसर क्या है आप लोग नहीं बता पाएंगे, आप लोग गलत इसमें से बता देंगे, क्योंकि ये railway group D railway group D के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मॉर्निंग का क्वेश्चन है। आप लोग नहीं मानते हो तो देख लीजिएगा। इसका आंसर क्या है? D, quick. D is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम कौन सा? ये भी ग्रुप डी का क्वेश्चन पूछा हुआ है, मॉर्निंग का क्वेश्चन है, ये सेट बी में आया हुआ क्वेश्चन है। इसका इसका आंसर आपको बताना है कि निम्नलिखित में से अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम कौन सा है। मतलब जो अलकनंदा मंदाकिनी जो मिलती हैं आपस में, उस उस मिलन को आखिर क्या कहा जाता है? रुद्रप्रयाग या देवप्रयाग या विष्णुप्रयाग या नंदप्रयाग? इसमें से आंसर के एक हो सकता है, एक बताइए इसमें क्या आंसर है। तो इसका आंसर क्या है आप लोग सही बता लेंगे। इसका आंसर क्या है? Rudraprayag. A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर, निम्न किस पंचवर्षीय योजना के तहत राउरकेला, भिलाई या दुर्गापुर इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए थे? किस कौन सी ऐसी पंचवर्षीय योजना थी जिसमें राउरकेला, भिलाई या दुर्गापुर इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए थे? द्वितीय या चौथी या सप्तमी या तीसरी, इसमें से एक आंसर सही है, आपको इसमें से बताना है कौन सी पंचवर्षीय में राउरकेला, भिलाई या दुर्गापुर स्थापित किए गए थे, संयंत्र जो थे वो स्थापित किए गए थे। कौन सी ऐसी पंचवर्षीय उस समय चल रही थी? तो इसका आंसर क्या है? द्वितीय पंचवर्षीय योजना में राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुर इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए। तो A is the right answer. अब आपको मिलता है एक और होमवर्क। होमवर्क के तौर पर आपको बताना है, ये क्वेश्चन हम पिछले पिछले वीडियो में करवा चुके हैं कि कोणार्क मंदिर कहाँ पर स्थित है। इसका हम पिछले वाले क्वेश्चन करवा चुके हैं, इस वजह से हमने एक ऊपर आपको एक क्वेश्चन प्रोवाइड कर दिया है, उसका आपको कमेंट बॉक्स में और इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। तो बताना है कोणार्क मंदिर कहाँ पर स्थित है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा। इसमें से एक आंसर सही है, आपको इसमें बताना है। तो thank you for watching video, please my subscribe. यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंचते रहे। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।